एस नाम वालों 2023 की सच्चाई इस साल ये सब कुछ मिलकर रहेगा। तीन बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन लोगों के बारे में जिनके नाम का पहला अक्षर एस होता है, यानी एस वर्ड से शुरू होने वाले नाम के लोगों के लिए नया वर्ष 2023 कैसा होने वाला है। एस नाम वाले लोगों को क्या कुछ खास इस आने वाले नए वर्ष में मिलने वाला है, उन सभी लोगों के बारे में आज की इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे। कैरियर के बारे में, व्यापार के बारे में, नौकरी के बारे में, दुकानदारी के बारे में, प्रेम विवाह, प्रेम जीवन या फिर आपका विवाह संबंधी जो भी चीज़ें हैं या फिर आपका स्वास्थ्य हो गया, आपकी शिक्षा हो गई, सब कुछ विस्तार से जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेगा। तो हम उन लोगों की बात कर रहे हैं जिनके नाम का यह पहला अक्षर एस होता है। अब जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर एस होता है उनके, उनकी क्वालिटी भी होगी और कुछ कमियों भी होगी। तो सबसे पहले तो ये जो एस नाम वाले जातक है, इन लोगों के जो अपना खुद का स्वाभिमान है वो बहुत ही बड़ा होता है, बहुत स्वाभिमानी होते हैं। ऐसे जातक अपने कर्म पर विश्वास करने वाले होते हैं, दूरदर्शी होते हैं। अब इन लोगों के लिए इस नए वर्ष की जैसी की शुरुआत होगी तो बहुत सी स्थितियों में परिवर्तन होगा और ये ऐसा होने वाला है लगभग तीस वर्षों के बाद कि वर्ष के शुरुआत होते ही आपके लिए चीज़ें बदलनी शुरू हो जाएगी। आपके कार्यक्षेत्र में आपके वित्तीय चीज़ें बदलनी शुरू हो जाएगी। व्यवसाय करते हैं इस नाम के जातक तो अगर साझेदारी में काम करते हैं तो जिन लोगों का पहला अक्षर एस है तो बहुत ही अधिक संभावनाएँ हैं कि आपकी थोड़ी संघर्ष में ज़्यादा लाभ की प्राप्ति हो सकती है। यानी थोड़े से संघर्ष करेंगे तो ज़बरदस्त लाभ होगा। कैरियर आपका बहुत अच्छा रहेगा, आपको अपने आसपास के लोगों से ही समाधान मिलेगा। कैरियर में विशेष सफलताएँ मिलेंगी, उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के योग बनेंगे और यहाँ पर देखा जाए तो बिजनेस व्यापार तेजी से चलेगा। बिजनेस व्यापार में भी आपको ज़बरदस्त लाभ होगा। अगर बिजनेस व्यापार अधूरा था या फिर पेंडिंग था तो उसमें लाभ मिलेगा। कार्य क्षेत्र में लाभ होगा। कई कार्य ऐसे थे जो काफ़ी दिनों से अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। कार्य क्षेत्र में चली आ रही परेशानियां दूर होगी। तो ऐसे नाम वाले जातकों के लिए यानी कि 2023 की जो सच्चाई है जो हम बता रहे हैं इनके बारे में, वो बहुत ही बेहतर है। इनका बिजनेस व्यापार तेजी से चलेगा, अधूरे कार्य पेंडिंग काम पूरे होंगे और अगर किसी प्रकार कोई समस्याएं थी तो वो समस्याएं दूर होंगी। बिजनेस व्यापार में तेजी से लाभ होगा, धन संपत्ति का लाभ होगा, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा। यानी कि जो काम बिगड़े थे वो बनेंगे 2023 में। और साथ ही साथ बता दें कि इन्हें अपने कैरियर में सफलता मिलेगी।
सब कुछ मिलेगा, बस प्रयास करना होगा, मेहनत करना पड़ेगा। और मेहनत करेंगे, प्रयास करेंगे तो सब कुछ हासिल होगा, कार्य क्षेत्र में हासिल होगा। कार्य क्षेत्र को लेकर चली आ रही परेशानियाँ दूर होगी, अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी तो सफलताएँ भी कदम चूमेगी, अच्छे लाभ के योग भी बने रहेंगे, लगातार आपके प्रयास जो हैं वो भी आपको ऊंचाइयों पर ले जाएँगे। तो कामयाबी जो दस्तक देती है वो ज़रूर लाभ मिलेगी। और एश नाम वाले जातकों के पारिवारिक जीवन की बात करें तो पारिवारिक जीवन भी अच्छा रहेगा, परिवार में सामंजस्य बना रहेगा, परिवार में खुशियाँ प्राप्त होंगी। परिवार में किसी प्रकार का अगर मनमुटाव चल रहा था तो दूर होगा, जमीन प्रॉपर्टी को लेकर चल रहे तनाव खत्म होंगे, अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कार्य क्षेत्र में भी इजाफा प्राप्त होगा, कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। यानी कि इस समय जो भी कार्य करेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला करेंगे, वो जो है वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है। हर क्षेत्र यानी कि आपके लिए बेहतर होगा। साथ ही ऐश नाम वाले जातकों आपको बता दें कि यानी कि आपका जो यानी कि घरेलू जीवन है, दाम्पत्य जीवन है, वो बहुत अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में भी खुशियाँ बरसेंगी, दाम्पत्य जीवन में मिठास आएगी, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा, जीवन साथी के साथ संबंध काफ़ी मधुर बने रहेंगे और आपसी तालमेल बेहतर होंगे। आपसी तालमेल अगर किसी प्रकार कोई दिक्कतें थी तो परेशानी थी तो वह दूर होगी। प्रेम जीवन खुशियों से भरा रहेगा। 2023 में ऐश नाम वाले जातकों प्रेम जीवन में खुशियां लौट कर आएगी, एक दूसरे का सहयोग मिलेगा और लव लाइफ आपकी वैवाहिक जीवन में बदलेगी। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, शिक्षा में आपको जबरदस्त लाभ होगा, शिक्षा बेहतरीन होगी। शिक्षा में अगर किसी प्रकार कोई रुकावटें पहले थी वो दूर होगी। उच्च शिक्षा की प्राप्ति है तो बड़े संस्था में दाखिला ले पाएंगे, कंपटीशन प्रतियोगी परीक्षा में भाग ले पाएंगे और ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। यानी कि शिक्षा 2023 में बहुत अच्छी रहने वाली है। ऐश नाम वाले जातकों का स्वास्थ्य बेहतर होगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी दूर होगी। हालांकि स्वास्थ्य के बीच बीच में थोड़ी सी आपको खान पीन की चीज़ों में ध्यान रखना है। अविवाहित जातकों के विवाह के योग बनेंगे, नए विवाह के योग बन रहे हैं, यानी कि विवाह के लिए नए रिश्ते आएंगे। शादी विवाह का आयोजन होगा, शुभ मंगल कार्य होंगे, दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ, घर परिवार में खुशियाँ, बड़े भाई बहनों का सहयोग, अचानक आय में वृद्धि भी होगी, गुप्त रूप से धन मिल सकता है, मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, विदेश जाने की योजनाएं बना सकते हैं, विदेश जाएंगे। 2023 में शिक्षा के लिए विदेश जा सकते हैं, नौकरी के लिए विदेश जा सकते हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं, जमीन प्रॉपर्टी के मालिक बन सकते हैं, घर परिवार नए घर का निर्माण तो वहीं जमीन प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, कुछ महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि अभी तक जो समस्याएं थी, जो परेशानियां थी वो दूर होंगी, अच्छे अवसर होंगे प्राप्त, नए लाभ के योग बनेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कार्य क्षेत्र में जबरदस्त सफलता प्राप्त होगी। तो दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की भी प्राप्त होगी और बहुत ही विशेष लाभ भी प्राप्त होगा। यानी कि कार्य क्षेत्र में आपको अच्छा फायदा होगा और जो कुछ रुके हुए कार्य थे वो भी पूरे होंगे। तो कुल मिला के कहा जाए तो स्थितियाँ काफ़ी विशेष रहने वाली है, बहुत ही अच्छी स्थितियाँ देखने को मिल रही है। तो ये था ऐश नाम वाले जातकों के लिए 2023 की सच्चाई। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।